अब एक नई एक्सरसाइस स्टार्ट करिए इस इस दे लास्ट एक्सरसाइस ऑफ चार्टर तो उसमें आपको वर्ड प्रॉब्लम्स दी गई हैं अभी तक हमने आपको questions, equations दी गई थी, equations को कैसे solve करना है वो बताया गया था अब यहां पर word problem है word problem में आपको करना क्या है कि equation खुद बनानी है और उसके बाद उसको solve करना है यहां पर हम आपको बताएगे कि equation कैसे बनानी है अब equation कैसे बनानी है आपको मालूम है कि यहां पर exercise 7.1 में हमने बहुत छोटी-छोटी equations बनाएगे बहुत छोटी नहीं उसी तरीके से हम यहां पर equations बनाएगे और उसको फिर solve करेंगे तो सबसे पहले देखे equations को बनाना कैसे है जैसे यह बोल रहे है जैसे sentence में है उसी sentence को हमने mathematical expression में बदल देना है इस सिक्स एड़िड टू सिक्स को एड करना है जिक्स को एड करना है किसमें एड करना है Thrice of a number किसी number के Thrice मतलब 3 times मतलब 3 गुना 3 times Times means multiply तो Thrice of a number Thrice अब मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ Thrice of a number ठीक है Number क्या Suppose X Thrice of a number 3 X मतलब सबसे पहले आपको क्या बता होना चाहिए वह number बता होना चाहिए क्योंकि वह number unknown है तो हम यहाँ लिखेंगे Let The Required number Required number मतलब जो हमें चाहिए Let the required Number be X जो हमें चाहिए Suppose वह number क्या है X अब इन्होंने बुलाए Thrice of a number Thrice Thrice पूपते हैं आप three times Three times a number So three times Times के लिए हम क्या use करते हैं Multiply So three times a number कौन सा number X So हमारी equation क्या हुआँ की 3X Right So इस तरीके से हमें देख कर समझ कर तब इन equations को form करना है दुपारा से देखते हैं Six added two Six को add करना है किसमें add करना है? Thrice of a number अगर हमने six को add किया Three times किसी number में तो it will give 33 अगर आप six को add करेंगे किसी number के thrice में तो सबसे पहले को आपको Thrice of a number पता होना चाहिए Add के लिए आप लस का single उस करना है और add क्या करना है आपको six So this is your required equation अब इसको हम solve करते हैं यहाँ पर क्योंकि एक ही term है variable की space को यहाँ पर रख लेते Constantly side change कर देंगे यह है 33 Plus six हमें आने चाहिए Plus six का side change होगी क्या हो जाएगा Minus six कैसे अब आपको side change कर दी है Q कर दी है कैसे होदी है वो हमने आपको sub explain कर दिया Plus का sin minus पे Q बदलता है वो भी मैंने आपको बता दिया यहाँ पर रिखते है 3x is equal to 33 minus six is 27 and value of x आप find out कर सके 27.3 3 वंदर 3 3 lines are 27 So x के value क्या आई है 9 So therefore the required number जो नमबर आपको चाहिए वो क्या है वो है x और x के value उने find out क्यों है 9 X के value उने क्या find out क्यों है 9 अब देख लेते हैं कि 9 की value verification मतब मेरा यह equation मेरी सही है या नही है या मेरा जो answer है वो सही है या नही है तो मैं अपनी equation में इसको फटा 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 करके cross check कर लेती हूँ अभी तक जो हम check करते आई है verify करते हुए verify करते हुए verify का मुझे क्या होता है इपर check कर लीजे आपना answer सही है या नही है इसको हम एक और दूसरे नाम से गुला दे cross check आप cross check भी कर सकते है cross checking भी आप जो आपकी value आती है इसको आप अपने main equation में डालिए LHS equal to RHS हुझाता है तो आपको answer सही होए right 3 3 to 9 plus 6 is equal to 33 3 nines are 27 plus 6 equal to 33 27 plus 6 किता हुए 33 and RHS already 33 दोनों सेम होगे तो इसको मतला रहे कि हमाली जो X की value है वो बिलकुल सही है तो इस तरीके से आपने equation बनानी है सब्सक्राइब और इसके बाद अपने लिए कि आपको अगर जरा भी यह लग रहा है कि मेरा answer सही है या नही है तो उसके लिए आप एक बार cross check करके देख सकते हैं